तो welcome है दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं economics major paper two के बारे में। इसमें जानेंगे कि क्वेश्चन कैसा आएगा, ठीक है, और आपके जो है एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए कितने मार्क्स चाहिए, किस यूनिवर्सिटी के लिए, तो रांची विश्वविद्यालय और नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय, इन दोनों के लिए, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। तो प्रोफेसर गेस पेपर से लिए गए हैं, अगर आपने अभी तक नहीं खरीदा तो खरीद लीजिएगा, तीस पैंतीस रुपया लेगा जहाँ पर भी मिलेगा, ठीक है। और economics major paper टू, देखिए दोस्तों इसमें आपको पढ़ना क्या है सबसे पहले ये जानिए। तो आपका जो सब्जेक्ट है इसका सिलेबस का नाम है इंट्रोडक्टरी मैक्रो economics, ठीक है। तो मैक्रो economics का परिचय जानना है इसमें आपको, और क्वेश्चन किस टाइप से आएगा पहले वो जान लेते हैं। देखिए आपके एग्जाम में पचहत्तर मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, जिसमें से आपके पाँच मार्क्स के सॉरी एक मार्क्स वाले पाँच क्वेश्चन होंगे और पाँच मार्क्स वाले दो क्वेश्चन होंगे। ये हो जाएगा ग्रुप ए, ठीक है। और ग्रुप बी जो रहेगा उसमें पंद्रह मार्क्स वाले टोटल छः क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें से किसी चार को आपको बनाना होगा। तो पंद्रह चौका इधर हो जाएगा साठ और ऊपर वाला पंद्रह मार्क्स का, कुल मिला के पचहत्तर। पास करने के लिए आपको इसमें लाना है तीस नंबर, ठीक है। और आपको जो इंटरनल होता है पच्चीस मार्क्स का, उसमें लाना होता है दस नंबर और एक्सटर्नल पचहत्तर में तीस नंबर, कुल मिला के एक सौ मार्क्स हो जाता है और कुल मिला के एक सौ में चालीस नंबर। समझ गए, ये आपका क्वालिफाइंग मार्क्स है। अब चलिए देख लेते हैं पढ़ना क्या है इसमें आपको। तो ये रहा सिलेबस आपका, और इसके बाद हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे। तो पहला है यूनिट आपका इंट्रोडक्शन जानना है मैक्रो economics का, ठीक है। और देख लीजिए ये अभी आपके ये क्वेश्चन है कुछ जो कि मैं आपको दे दूंगा। देखिए फर्स्ट है आपका मैक्रो economics का मीनिंग जानना है और स्कोप, ठीक है, कि मैक्रो economics कहते किसे हैं, इसकी परिभाषा क्या है और इसका कार्य क्षेत्र क्या है, स्कोप क्या है, ठीक है। नेक्स्ट है कॉन्सेप्ट जानना है इसका और मेजरमेंट ऑफ जीडीपी, जीडीपी की गणना कैसे की जाती है, जीएनपी की गणना कैसे की जाती है, एनडीपी की गणना कैसे की जाती है और एनएनपी की गणना कैसे की जाती है, मार्केटिंग प्राइस, इन सब के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका है सिलेबस के ऊपर, ठीक है। चलिए अब डायरेक्टली मैं बढ़ जाता हूँ यूनिट टू के ऊपर। यूनिट टू में आपको जानना है मनी के बारे में, यानी कि मुद्रा के बारे में, ठीक है। ये इसमें चार टॉपिक पढ़ने हैं, फंक्शन ऑफ मनी, ठीक है, determinants of demand and money and supply of money, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं तो फिर है आपका इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन पढ़ना है आपको, इन्फ्लेशन में भी चार टॉपिक हैं आपके। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे बैंकिंग, यानी कि शाखा, ठीक है। तो शाखा के बारे में जानना है, बैंकिंग के बारे में थोड़ा सा आपको। नेक्स्ट है यूनिट फाइव, और इसमें आपका जानना है theory of employment and income, ठीक है। इसमें आपके टोटल चार यूनिट है। अंतिम यूनिट है यूनिट सिक्स, जिसमें आपको जानना है ट्रेड साइकिल के बारे में, यानी कि व्यापार चक्र के बारे में, ठीक है। तो ये हैं टोटल आपके छः यूनिट। अब इससे यहाँ पे आ, किस जितने भी ऑब्जेक्टिव बन रहे हैं मैं इन सबको दिखा रहा हूँ और इसका PDF भी साथ में वीडियो का डिस्क्रिप्शन में पिन कर दूंगा, ठीक है। तो अभी तक जितना क्वेश्चन मैं बना पाऊँगा एक शॉर्ट वीडियो के थ्रू इसमें डाल दूंगा और बाद बाकी क्वेश्चन आप लोग PDF में डाउनलोड कर लीजिएगा। और हाँ, जो लोग गेस पेपर नहीं खरीदें गेस पेपर खरीद लीजिएगा, क्योंकि major paper में जो है आपको गेस पेपर से हेल्प मिलेगी बहुत ज़्यादा। बाकी आपके जो सीसी पेपर हैं उसमें तो मैं हेल्प करूँगा, ठीक है। चलिए, पहला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय आय यानी कि नेशनल इनकम को उपभोग के दृष्टिकोण से किसने परिभाषित किया, ठीक है। तो आपको याद रखना है economics का नाम फिशर ने, ठीक है। किसने परिभाषित किया है नेशनल इनकम को उपभोग के दृष्टिकोण से? फिशर ने। नेक्स्ट है हमारा पीगू, प्रोफेसर पीगू की राष्ट्रीय आय की परिभाषा में कौन सा गुण विद्यमान है? तो उनके अनुसार जो है सुविधाजनक होना चाहिए, व्यवहारिकता होना चाहिए, यथार्थवाद होना चाहिए, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, all of these, option number D. Question आपका इंग्लिश और हिंदी दोनों माध्यम में आएगा एग्जाम में, आप जिसमें कंफर्टेबल रहेंगे आप उसमें कर सकते हैं, समझ गए। तो इसमें लैंग्वेज को लेकर कोई दिक्कत नहीं है major paper का। बाकी पेपर का मैं बताते जाऊंगा धीरे धीरे। नेक्स्ट है यहाँ पे साधनों की आय किन शीर्षकों को अंतर्गत रखी जाती है, ठीक है। तो साधनों की आय किन शीर्षकों के अंतर्गत रखी जाती है? दोस्तों साधनों की आय जो है आपका श्रमिकों को दिया जा गया वेतन है, ठीक है, गैर कंपनी क्षेत्र की आय भी है, और निजी कंपनी यानी कि प्राइवेट कंपनियां हैं उनको प्राप्त लाभ भी होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। साधनों की आय किन शीर्षकों को अंतर्गत रखती है, तो ये सभी को जो है ये ध्यान में रख के बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सा कथन असत्य है, मतलब कि गलत है, ठीक है। तो देखिए, किसी देश में एक वर्ष की अवधि के भीतर उत्पादित असंख्य वस्तुओं और सेवाओं की कुल मात्रा की गणना करना बहुत कठिन है। देखिए ऐसा तो नहीं है जी, बहुत कठिन तो नहीं है। नेक्स्ट है, जो वस्तुएं उत्पादकों, ठीक है, द्वारा प्रत्यक्ष रूप से उपभोग कर ली जाती हैं उनके उत्पादन की मात्रा कहाँ गया जी, उनके उत्पादन की मात्रा का निश्चय करना संभव नहीं होता है, तो यह भी गलत बात है। नेक्स्ट है सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि नेशनल एनजीपी, ठीक है, सकल राष्ट्रीय उत्पाद जीएनपी में से मूल्य ह्रास के निमित्त भुगतान जोड़ देने पर जो कुछ बचता है वही विशुद्ध राष्ट्रीय आय होता है, जो कि गलत है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सकल राष्ट्रीय उत्पाद में मूल्य ह्रास के नियम भुगतान जोड़ देने से जो कुछ बचता है वही विशुद्ध राष्ट्रीय आय है, यह गलत है, ठीक है। तो इस तरह से आ जाएगा। और डी नंबर क्या क्वेश्चन है, आ, बोला गया स्टेटमेंट में, सॉरी, कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद को एक वर्ष के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के कुल बाजार मूल्य के रूप में परिभाषित किया जाता है। तो कुल बाजार मूल्य का परिभाषा भी सही है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन है कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से सकल राष्ट्रीय उत्पाद, देखिए ये सभी याद कर लीजिएगा full form, GDP gross domestic product, ठीक है, जीएनपी ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, जितना भी है आपका सब याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, क्या है कि डकार आ रही थी, मैं पानी नहीं पिया था खाना खा के। देखिए मैं बोल रहा था कि इन सब के जो है आपको फुल फॉर्म याद कर लेना है, ठीक है। चलिए बता ही देता हूँ। सबसे पहला है आपका जीडीपी, सबसे इम्पोर्टेंट, ठीक है। इसको बोलते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, हिंदी में बोलते हैं सकल घरेलू उत्पाद, ठीक है। एक बार फिर से जीएनपी, ठीक है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, ठीक है। इसको बोलते हैं ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, सकल राष्ट्रीय उत्पाद, ठीक है। नेक्स्ट है जीडीपी, जीएनपी हो गया। एक होता है NDP, NDP national domestic product, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, राष्ट्रीय सकल, सॉरी राष्ट्रीय घरेलू उत्पाद, ठीक है, राष्ट्रीय घरेलू उत्पाद एनडीपी, ठीक। एक आपका एनडीपी नाम से संस्था भी है, नेशनल डोपिंग एजेंसी करके, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एक होता है एनएनपी, क्या होता है एनएनपी, इसको बोलते हैं नेट। आ, दोस्तों मैंने शायद एनडीपी का फुल फॉर्म गलत बताया गया, एनडीपी का मैंने नेशनल बता दिया ना, हाँ गलत होता है, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है, ठीक है, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, इसको हिंदी में बोलते हैं निवल घरेलू उत्पाद, ठीक है, निवल घरेलू उत्पाद, निवल घरेलू उत्पाद, आप लोग लिख लीजिएगा एनडीपी, ठीक है। और एक होता है आपका एनएनपी, इसको बोलते हैं नेट नेशनल प्रोडक्ट, निवल राष्ट्रीय उत्पाद, ठीक है। चलिए ये सारे आप लोग नोट कर लीजिएगा। अब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्योंकि आपको पूछ लिया जाता है डायरेक्टली कि फुल फॉर्म क्या होता है, और अगर पूछ लिया जाए कि भारत में राष्ट्रीय आय की गणना, ठीक है, चाहे भारत में जनसंख्या की गणना, ठीक है, चाहे जीडीपी की गणना, ये जीएनपी जितना भी मैंने बताया, इन सभी को काउंटिंग कौन करता है, कौन सी संस्था करती है, तो उसको बोलते हैं national static, sorry national statistics organisation, NSO, national statistics organisation, केंद्रीय सांख्यिकी, सॉरी राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन।
राष्ट्रीय सांख्यिकी या केंद्रीय सांख्यिकी, यार मैं भूल रहा हूँ, क्या बताऊँ, ठीक है, जो भी है, राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन या केंद्रीय सांख्यिकी, सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑर्गेनाइजेशन ही होगा, ठीक है, सी एस ओ, हाँ, सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑर्गेनाइजेशन, केंद्र सांख्यिकी संगठन, इसका मुख्यालय जो है कोलकाता में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी, ठीक है। यही जो है जीडीपी की गणना करती है और जितना भी मैंने बताया अभी इन सभी की गणना काउंटिंग करती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से मूल्य ह्रास के निमित्त भुगतान घटा देने पर जो कुछ बचता है उसे क्या बोलते हैं, ठीक है। तो सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि जीडीपी, ठीक है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में अगर हम मूल्य ह्रास के नियम भुगतान को घटा देंगे तो क्या बचेगा? तो दोस्तों हमारा जो है बचेगा शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद। इसको क्या बोलते हैं? Net national profit, sorry net national product, ठीक है। निवल राष्ट्रीय उत्पाद, इसको हम मैंने बोला था, इसको शुद्ध लिख दिया है, चलिए जो भी है सही है, विशुद्ध भी बोल सकते हैं और निवल भी बोलते हैं, निवल राष्ट्रीय उत्पाद, ठीक है, नेट नेशनल प्रोडक्ट। नेक्स्ट है हमारा पूंजी निवेश से तात्पर्य, पूंजी में वृद्धि तो जब होती है जबकि कोई नया मकान बनाया जाए अथवा कोई नई फैक्ट्री लगाई जाए, ठीक है। यह कथन किसका है? तो दोस्तों यह कथन जो है आपका प्रोफेसर रॉबिन्स का है, प्रोफेसर जॉन रॉबिन्स का, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं, तो अगला हमारा क्वेश्चन है, जब निवेश किसी विशिष्ट योजना के साथ नियोजित ढंग से किया जाता है तो इसे क्या कहते हैं? इसे ऐच्छिक निवेश कहते हैं। दोस्तों इस प्रकार के टोटल जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है, इन सबको आपको पढ़ लेना है। टोटल सत्रह पेज का PDF है, मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और आपको मैं फिर से बोल रहा हूँ बुक ले लीजिएगा, ठीक है, आ, क्योंकि बुक पढ़ना मतलब ये जो है गेस पेपर, कम से कम बुक तो नहीं है पढ़ते हैं, बुक है तो बहुत अच्छा, और नहीं तो कम से कम गेस पेपर आपको पढ़ के ही जाना है यार, ठीक है। और बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो मैं करवा ही दूंगा, ठीक है, जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा तो सबको गेस पेपर ले लीजिएगा, ठीक है। और अगर आप बुक लिए हैं तो सुभान अल्लाह, एकदम ग्रेट काम किए हैं। चलिए thank you, bye, all the best, मिलते हैं अगली वीडियो में। ये पूरा का पूरा PDF मैं दे रहा हूँ वीडियो का डिस्क्रिप्शन में। Thank you. And जितना भी पेपर रहेगा आपका सीसी पेपर, शाम को एक वीडियो उसके ऊपर डाल दूंगा और धीरे धीरे करके सब वीडियो डालूंगा, ठीक है। बाय।